सैंडविच में डालते हैं नया ट्विस्ट और बनाते हैं इस लॉकडाउन में पनीर और बेसन से बनने वाला सैंडविच, जिसके लिए आपको ज़्यादा सामान ज़रूरी नहीं है। सिर्फ चाहिए चार उबले आलू, एक प्याज बारीक कटा, एक हरी मिर्ची और दो करी पत्ता। आलू उबाल करके अच्छे से मैश कर ले। उसके बाद एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालें, चुटकी भर हींग डालें। हींग डालने के बाद उसमें वन फोर टी स्पून राई डालें। इसके बाद वन फोर टी स्पून हल्दी डालें और करी पत्ता और हरी मिर्ची ऐड करें। भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा जो आपने प्याज बारीक काटा है वो उसमें डाल दें। प्याज अच्छे से भूनने के बाद उसके अंदर उबला मैश करा हुआ आलू डाल दें। अब इसमें एक चम्मच नमक डालें, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और मसाला रेडी कर लें अपने सैंडविचेस के लिए। अब इसके ऊपर की कोटिंग बनाते हैं। एक कटोरी बेसन, आधा कटोरी पानी और इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब कोटिंग के बाद ब्रेड के किनारे कट करके उसमें दोनों ब्रेड में मसाला अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। उसके ऊपर प्याज के दो स्लाइस, टमाटर के और दो पनीर के स्लाइस लगाएँगे। पनीर के स्लाइस लगाने के बाद उसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और नमक स्प्रिंकल कर देंगे और दूसरी ब्रेड से उसको अच्छे से प्रेस कर देंगे। अब बेसन की कोटिंग में डिप करेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से बेसन को लपेट देंगे। कोटिंग अच्छी होनी चाहिए। अब गरम तेल में इसको एक तरफ अच्छे से सेकने के लिए डाल देंगे और फ्राई करेंगे। जब तक कि एक तरफ से ना सेके तब तक पलटे ना उसको, और फिर सैंडविच को पलट दें। अब हमारा सैंडविच तैयार हो गया है और उसको तेल से रिमूव कर देंगे। तेल अच्छे से निकाल दें और टिश्यू में निकालें। नाइफ से कट करके बीच से इस तरीके से आपको कोटिंग दिखेगी और अब तैयार है आपका सैंडविच।